सो हेलो फ्रेंड्स, मैं Mukul sir अपने यूट्यूब चैनल में आप लोगों का स्वागत करता हूं। हाँ, आज हम पढ़ेंगे अध्याय चार, जिसमें मैं आपको पढ़ाऊंगा है ना स्वर एवं मात्राएं। आप लोगों ने अध्याय एक, दो और तीन बहुत आसान और अच्छे तरीके से समझ लिया होगा। तो जहां पर हम यदि वर्णमाला और व्यंजनों को मिलाने के जो भी अध्याय थे वो अच्छे से सीख चुके होंगे, है ना। तो आज हम पढ़ेंगे स्वर एवं मात्राएं, जो शॉर्टहैंड का मतलब एक बहुत ही ज़रूरी नियम है और उसको अगर स्टार्ट करना है तो ये नियम जो है, ये जो अध्याय है बहुत अच्छे से आपको सीखना है, ठीक है। तो आप मेरे साथ बने रहें। आज की क्लास में मैं आपको केवल और केवल सिर्फ और सिर्फ स्वर एवं मात्राएं जो हमारे सिंपल व्यंजन थे उनमें लगाना सिखाऊंगा, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। देखिए फ्रेंड्स, स्वर एवं मात्राएं, आप इस चार्ट को एक बार ध्यान से देख लीजिए, ठीक है। ये चार्ट मैंने आप लोगों के लिए बनाया है जिससे आप लोगों को स्वर एवं मात्राएं जो हैं उनको समझने में बहुत आसानी होगी। तो एक बार आप एक बार इस चार्ट को समझ लीजिए, बाकी मैं स्टार्ट करता हूं, ठीक है। सबसे पहले देखिए, इसमें पहला स्थान, दूसरा स्थान, तीसरा स्थान और स्वर एवं मात्राएं, ठीक है। ये सभी स्थान आपके यहां पर बने हुए हैं, ठीक है। अब इसमें आपको मैं बता देता हूं, देखिए ये स्वर बने हुए हैं, आप एक बार देख लीजिएगा, ठीक है। इनमें जो जो उनकी मात्राएं हैं, ठीक है, वो मैं आपको लगाकर बता देता हूं। जैसे छोटा आ है, छोटे आ की कोई मात्रा नहीं होती। छोटे आ की कोई मात्रा होती है क्या? सभी लोग बताएं। हाँ, तो छोटे आ की कोई मात्रा नहीं होती है, इसलिए हम यहां पर एक क्रॉस लगा देते हैं, ठीक है। छोटा ए, ठीक है, इसकी मात्रा क्या होती है? ठीक है, ये छोटे ए की मात्रा होती है, सभी को पता है, ठीक है। बड़ी ई, ये बड़ी ई की मात्रा है, ठीक है। एक बात ध्यान दीजिए, मैंने अभी आपको इन सभी के शॉर्टहैंड नहीं बताई है ना, इसको अलग से बनाया जाता है, ठीक है। हमें शॉर्टहैंड यूज जब करना है, जब हम मात्राएं और स्वर यूज करेंगे तो उसमें मैं आपको इसमें बता देता हूं, ठीक है, किस टाइप से। जैसे छोटा आ है ना, तो इसकी जो शॉर्टहैंड है एक बिंदु के रूप में प्रदर्शित कराई जाती है, ठीक है, और ये बिंदु गहरा बिंदु होता है, ठीक है, कैसा होता है, गहरा बिंदु। आप सभी अपनी शॉर्टहैंड की कॉपी और ये फेयर जो है आपके नोट्स बना लीजिए, जिससे आपको आसानी होगी समझने में, ठीक है। इसके बाद जो ए है ये भी एक गहरा बिंदु प्रदर्शित करता है, और जो बड़ी ई है वो भी एक गहरा बिंदु प्रदर्शित करता है, ठीक है। ये तीनों के लिए सेम एक गहरा बिंदु होता है, ठीक है। पर अंतर क्या करना होता है हमें, ये पहले स्थान पर लगाए जाते हैं, ये दूसरे स्थान पर, ये तीसरे स्थान पर, ठीक है। आपको अभी स्थान समझ में नहीं आएंगे, मैं आगे आगे चलता जाऊंगा, आपको पूरा क्लियर समझाता जाऊंगा। आप एक बार इस चार्ट को समझ लीजिए सबसे पहले, ठीक है, एक बार आप इस चार्ट को समझ लीजिए, ठीक है। बड़ा आ, बड़े आ की मात्रा क्या होती है, ये बड़े आ की मात्रा, ठीक है, ओ की मात्रा, ये ओ की मात्रा, बड़े ऊ की मात्रा, ठीक है। इनको हम एक गहरे डैश के साथ प्रदर्शित करते हैं इस टाइप से, ठीक है, ठीक है फ्रेंड्स, ये हमारा गहरा डैश होता है, ठीक है। यानी आप एक बहुत सिंपल सी भाषा में इसको समझ लीजिए कि अगर शॉर्टहैंड में बड़ा आ आ रहा है हिंदी में आपको, तो उसको शॉर्टहैंड में अगर बनाना है तो एक गहरा डैश लगाना पड़ेगा, ठीक है। स्थान इसमें दिए हुआ है, फर्स्ट स्थान पर लगाना है, मैं आगे आपको बता दूंगा, ठीक है। अब आई की मात्रा इस टाइप से, ठीक है, औ की मात्रा, ठीक है, छोटी ई की मात्रा, ठीक है। इन तीनों के लिए हम हल्का बिंदु यूज करते हैं, ठीक है। ये हल्का बिंदु होता है क्योंकि बिंदु तीनों इधर गहरे लग चुके हैं, फिर इन तीनों के लिए हमें हल्का बिंदु यूज करना है, ठीक है। हल्का बिंदु हमें जब भी ये शब्द आए तो हमें शॉर्टहैंड में हल्के बिंदु के साथ इसको प्रदर्शित करना है, ठीक है। इसके बाद हमारा लास्ट व्यंजन बचता है जो है बड़ा ऊ। लास्ट जो स्वर है, जो स्वर लास्ट बच रहा है वो क्या है, छोटा ऊ। तो छोटा ऊ हमारा कैसे यूज होता है, छोटा ऊ बनता कैसे है, इस टाइप से इसकी मात्रा है, और छोटा ऊ बनेगा कैसे, हल्का डैश, ठीक है। छोटे ऊ के लिए हम क्या करते हैं, हल्का डैश लगाते हैं, और कौन से स्थान पर लगाते हैं, तीसरे स्थान पर, ठीक है फ्रेंड्स। आप एक बार इस चार्ट को बहुत अच्छे से समझ लीजिए, ठीक है। आई के लिए, बड़े आ के लिए, छोटे आ के लिए, छोटे ए के लिए, ओ के लिए और औ के लिए बड़ी ई, बड़ा ऊ, छोटी ई और छोटा ऊ। ये सभी स्वर और मात्राएं जो मैंने इनके चिन्ह जो बनाए हुए हैं शॉर्ट हैंड में, हमको इसी प्रकार से यूज करना है, ठीक है। आप सभी को समझ में आ गया ये चीज। इस चार्ट को आप एक बार बहुत अच्छे से समझ लीजिए, ये चार्ट जो है बहुत जरूरी है, ठीक है। मैंने इसलिए इसको इस तरीके से बनाया है कि आप अपनी कॉपी में भी इसको बहुत आसानी से बना सकते हैं, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, ठीक है। ओके फ्रेंड्स, ये देखिए, सबसे पहले हम प्रत्येक व्यंजन में, मैं अब आगे आगे आपको बताता जाऊंगा और आप जो चार्ट है उसको बहुत अच्छे से समझना, ठीक है। जैसे जैसे हम आगे बढ़ते जाएंगे वैसे वैसे मैं आपका पीछे का भी इसको समझाऊंगा, पर आपको समझने के लिए उस चार्ट को याद रखना है, ठीक है। तो सबसे पहले प्रत्येक व्यंजन के दो साइड होते हैं, है ना। जितने भी हमने अभी व्यंजनों की प्रैक्टिस करी है, आपने वर्णमाला में सभी व्यंजनों की प्रैक्टिस करी है ना, तो उन सभी व्यंजनों के दो साइड होते हैं। साइड मतलब एक लेफ्ट और एक राइट, बायां और दायां। गुड। इसी प्रकार से हमें ये चीज अभी समझ लीजिए आप, बायां और दायां, फिर आगे इसके बाद मैं बताऊंगा कि क्यों बता रहा हूं ये चीज, ठीक है। तो अपने बाएं हाथ की तरफ लेफ्ट साइड यानी बाईं साइड, जो हमारा बायां हाथ है, जो लेफ्ट साइड है, उसकी लेफ्ट साइड ही हमारे व्यंजन का लेफ्ट साइड होगा, और जो हमारा राइट साइड है उसी के राइट साइड ही हमारा व्यंजन का राइट साइड होगा, ठीक है। आप एक बार देख लीजिए, मैं बनाकर दिखा देता हूं। यहां पर मैंने एग्जाम्पल ले रखे हैं, जैसे मैं आपको बनाकर दिखा देता हूं, ठीक है। यहां पर मैंने लिखा हुआ है अपने बाएं हाथ की तरफ बाएं साइड यानी लेफ्ट साइड, अपने दाएं हाथ की तरफ दाएं साइड यानी राइट साइड, ठीक है। देखिए सबसे पहले हम पा बनाएंगे, ठीक है। पा ऐसे ही बनाते हैं हम, ठीक है। अब इसका जो मेरा लेफ्ट है, लेफ्ट जैसे ही आपका, देखिए ये लेफ्ट साइड है हमारा, तो जो इसका लेफ्ट साइड है यानी ये वाला साइड, ये इसका बायां साइड होगा, और राइट हैंड की साइड दायां, ठीक है। समझ में आया आप सभी को? ये व्यंजनों के हमें साइड डिसाइड करने हैं। जब तक आप व्यंजन के साइड नहीं समझेंगे तब तक आप जो मैंने अभी आपको चार्ट बताया था वो यूज नहीं कर पाएंगे। मैं आगे आपको बताऊंगा इस चीज के बारे में, ठीक है। जैसे हमने का बनाया तो का का जो ऊपर का हिस्सा है वो है हमारा बायां साइड, और जो नीचे का हिस्सा है वो है हमारा दायां साइड, ठीक है। रा हम दो तरह से बनाते हैं, एक ये बायां दायां, ये बायां दायां, ठीक है। इसी प्रकार से ल बायां दायां, इसी प्रकार से म बायां और दायां, ठीक है। इसी प्रकार से ता बायां और दायां। तो सभी बच्चों को ये चीज समझ में आ गई होगी ना, बहुत सिंपल है। आप एक बार बस ध्यान से इसको समझें और मेरे साथ बने रहें, मैं पूरे आपको बहुत आसान तरीके से इसको समझा दूंगा। देखिए, किसी भी व्यंजन को हम जब बनाएंगे तो उसका बायां दायां हम अपने अकॉर्डिंग करेंगे। आप अपनी शॉर्ट हैंड की कॉपी में इसको लीजिए और उसमें आप अपने लेफ्ट हैंड को रखिए और राइट हैंड को रखिए, उससे आप उसके अकॉर्डिंग बहुत आसान तरीके से बायां दायां समझ जाएंगे। मैं आगे बता रहा हूं ये क्यों बताया है मैंने, ये चीज समझ में आ गई आप सभी के? ओके, आगे बढ़ते हैं। ठीक है, देखिए प्रत्येक व्यंजन के तीन स्थान होते हैं। अभी हमने क्या पढ़ा था, प्रत्येक व्यंजन के दो क्या होते हैं, साइड, यानी बायां दायां। अब प्रत्येक व्यंजन के हमें तीन स्थान भी जानने पड़ेंगे। वो स्थान क्यों है मैं आपको बताता हूं। देखिए, जब तक आप वो तीन स्थान नहीं समझेंगे तब तक आप इनको यूज नहीं कर पाएंगे इस चार्ट को, ठीक है। ये चार्ट में हमें तीन स्थान ही दिए हुए हैं। देखो, पहला स्थान, दूसरा स्थान और तीसरा स्थान, ठीक है। तो हमें इस चार्ट को अगर यूज करना है तो व्यंजन के तीन स्थान हमें सीखने पड़ेंगे। तो मैं बता देता हूं, देखिए आप, प्रत्येक व्यंजन के तीन स्थान होते हैं। यहां पर मैंने लिखा हुआ है, देखिए, जहां पर व्यंजन प्रारंभ होता है वह पहला स्थान होता है, जहां पर व्यंजन का अंत होता है वह तीसरा स्थान होता है, और बीच में जो होता है व्यंजन का स्थान वो दूसरा स्थान होता है, ठीक है, जो बीच में होता है। तो मैं <clears throat> आपको बनाकर दिखा देता हूं। जैसे हमने ये का बनाया, ठीक है, का बनाया, तो इसका जहां से हमने स्टार्ट किया था, देखिए आप यहां पर स्टार्ट किया था, ये पहला स्थान हो गया, और जहां हमने अंत किया वो कौन सा स्थान हो गया, तीसरा, और बीच में कौन सा स्थान हो गया, दूसरा। समझ में आ गया आपको सभी को स्थान? स्थान समझ में आ गए हैं क्या सभी को? बहुत आसान है, आप अपनी कॉपी में बनाइए और फिर से बनाइए इसको, मेरे साथ बने रहिए, मैं आपको पूरा बताता हूं, ठीक है। ये टा है, देखिए जहां से पहला व्यंजन स्टार्ट हो रहा है वहीं से पहला स्थान खत्म हो रहा है, तीसरा, बीच में दूसरा। हाँ, हमने दो बनाए हैं, एक दो तीन, एक दो तीन, ठीक है।
व एक दो तीन, प एक दो तीन, च एक दो तीन। ठीक है, ये एग्जाम्पल मैं इसलिए बताता जा रहा हूं कि आप लोगों को आगे प्रॉब्लम नहीं आए। ठीक है, जहां पर हम व्यंजन को स्टार्ट करते हैं और जहां हम व्यंजन को खत्म करते हैं, ठीक है, अंत होता है वहां पे उसका तीसरा स्थान होता है, स्टार्ट करने वाला फर्स्ट स्थान होता है, बीच में सेकंड स्थान होता है। ठीक है, अब आपको कैसे यूज करना है मैं आगे बता देता हूं आपको। ठीक है, ये दोनों चीजें आपने समझ ली, साइड समझ में आ गए और स्थान समझ में आ गए। ठीक है, ओके, आगे बढ़ते हैं। देखिए, यदि किसी भी व्यंजन में स्वर आए तो बाईं साइड स्वर लगाते हैं। देखिए, अब इस चीज को आप बहुत आसान से और सिंपल तरीके से पढ़ें और समझें। मैं दोबारा पढ़ देता हूं। यदि किसी भी व्यंजन में, किसी भी व्यंजन में स्वर आए, किसी भी व्यंजन के साथ आपके अगर यदि स्वर आ रहे हैं तो वह बाईं साइड लगाए जाते हैं। क्या लगाए जाते हैं? स्वर बाईं साइड लगाए जाते हैं। अभी मैंने आपको स्वर बनाना सिखाई दिया है, मात्रा लगाना सिखाई दिया है। मात्रा कैसे बनती है मैंने चार्ट में बताया है, स्वर कैसे बनते हैं मैंने चार्ट में बताया है। ठीक है, और यदि किसी भी व्यंजन में मात्रा आए तो वह दाईं साइड मात्रा लगाते हैं। ठीक है, मैंने दोनों बता दिया है। अब हम आगे बढ़ते हैं। देखिए, अब है बहुत ट्विस्ट वाली बात, आप इस चीज को बहुत अच्छे से समझे। ठीक है, अगर आपने नहीं समझा तो ये रूल आपको समझ में नहीं आएगा, फिर आप मुझे बोलेंगे कमेंट्स करके सर हमें नहीं समझ में आया, इसलिए मेरे साथ बने रहें। ठीक है, देखिए, अभी आपने छोटा आ बनाना सीखा था, नहीं सीखा था ना? मैंने अभी आपको केवल सिर्फ वर्णमाला और व्यंजनों को मिलाना सिखाया था। छोटा आ इसमें दिया हुआ है, देखिए एग्जाम्पल में। तो अब अब जो दिया है, सबसे पहले हमको बा बना लेना है, क्योंकि आ एक स्वर है, आ अभी आपको नहीं पता है, तो हमने बा बना लिया है। ठीक है, छोटा आ हमें देखना है, छोटा आ हमें बार बार आगे पीछे जाना पड़ेगा क्योंकि आप सभी के लिए ये चार्ट बहुत महत्वपूर्ण है। देखिए, सबसे पहले इसमें देखिए छोटा आ कहां पर है, फर्स्ट स्थान पर है। कौन से स्थान पर है? फर्स्ट स्थान पर। कहां पर है? फर्स्ट स्थान पर। ठीक है, तो फर्स्ट स्थान पर स्वर है। ठीक है, छोटा आ क्या होता है? स्वर होता है। क्या होता है? स्वर। छोटे आ के लिए हम क्या बनाते हैं? गहरा बिंदु। क्या बनाते हैं? गहरा बिंदु फर्स्ट स्थान पर। ठीक है, हम लौटते हैं अपनी जगह पे।
देखिए, यदि किसी भी व्यंजन में स्वर आए तो बाईं साइड स्वर लगता है, ठीक है। कहां लगता है? बाईं साइड। मैंने अभी आपको बताया बायां दायां, तो जो अपना बा है उसका ये वाला साइड बायां होगा, कौन सा? ये वाला साइड, ठीक है। और जहां से व्यंजन प्रारंभ होता है वो कौन सा स्थान होता है? फर्स्ट। छोटा आ कौन से स्थान का है? फर्स्ट स्थान का, ठीक है। तो हमको फर्स्ट स्थान पर बाईं साइड एक गहरा बिंदु लगा देना है, ठीक है। ये चीज समझ में आ गई आप सभी के? ठीक है, मुझे लगता है शायद समझ में आ गई है, मैं और आगे बता देता हूं, ठीक है। जैसे हमने ये तो बनाना है, हमने सबसे पहले ता बना लिया, ठीक है। अब ता के ऊपर ओ की मात्रा है, कौन सी मात्रा है? ओ की, ठीक है। अब हमें ओ की मात्रा देखनी है एक बार। देखिए ओ की मात्रा कहां पर है? ये वाली। कौन से स्थान की है? दूसरे स्थान की। अभी मैंने आपको बताया, साइड बताए, स्थान बताए, दूसरा स्थान कहां होता है? व्यंजन के बीच में, ठीक है। और मात्रा कहां लगती है? यदि किसी भी व्यंजन में, किसी भी व्यंजन में मात्रा है तो कहां लगती है? दाईं साइड। कहां लगती है? दाईं साइड। गुड, ठीक है। तो फर्स्ट सेकंड, ये सेकंड स्थान है। एक बार फर्स्ट सेकंड थर्ड, ये तीन स्थान है, यहां लगती हैं मात्रा, यहां लगते हैं स्वर, ठीक है। समझ में आया? क्यों? क्योंकि ये होता है बायां स्थान और ये होता है दायां, ठीक है। ये चीज समझ में आ रही है? एक बार देख लो उसको, मैंने यहां पर आपको कंफ्यूजन ना हो इसलिए यहीं पर बता दिया है आपको। अब इसको बनाना कैसे है, देखिए हमको केवल तापे ओ की मात्रा है, तो ओ की मात्रा हमारे सेकंड स्थान की थी। देखिए यहां पर मैं एक बार बना देता हूं, छोटा आ बड़ा आ, ठीक है, और आई, ठीक है, और यहां पर आता है ए, ठीक है, ये इसकी छोटा ए, ठीक है, ओ आउ, ठीक है, और यहां पर आती है हमारी बड़ी ई, ठीक है, बड़ा ऊ, छोटी ई और छोटा ऊ, ठीक है। ये हमारे क्या होते हैं? स्वर होते हैं। इनकी मात्राएं आपको पता ही है। ये कौन सा स्थान है? फर्स्ट सेकंड थर्ड। अभी हम इसको ले रहे हैं, ये सेकंड स्थान पर है, ठीक है। तो स्वर कहाँ लगते हैं? कहाँ लगते हैं? बाईं साइड। लेकिन इस पे क्या है? मात्रा। क्या है? मात्रा। तो मात्रा कहाँ लगेगी? दाईं साइड, ठीक है।
मैं बता देता हूं बनाकर। देखिए ये ता फर्स्ट सेकंड, सेकंड स्थान पर डैश। ओ के लिए जो है, देखिए ओ के लिए हम क्या लगा रहे हैं? गहरा डैश। क्या लगा रहे हैं? गहरा डैश। गुड। तो हमें ये याद रखना है, आपको इस चार्ट को याद रखना है, तभी आप इस चीज को समझ पाएंगे, ठीक है। तो हमें क्या करना है, ओ के लिए क्या करा हमने, गहरा डैश लगा दिया। आगे बढ़ते हैं, उम्मीद है सभी को समझ में आ रहा होगा, है ना? कोई दिक्कत? ओके, स्टार्ट करते हैं दोबारा। अब देखिए ईट क्या है ये? ईट, बड़ी ई, टा बनाया, टा ऐसे ही बनता है, ठीक है। बड़ी ई, बड़ी ई कौन से स्थान की है? तीसरे स्थान के लिए। बड़ी ई के लिए क्या यूज करते हैं? गहरा बिंदु। क्या यूज करते हैं? गहरा बिंदु। स्वर कहां लगते हैं? स्वर कहां लगते हैं? बाईं साइड, ठीक है। तीसरे स्थान की है ई, तो तीसरा स्थान टाका कौन सा है? सबसे नीचे जहां अंत हो रहा है। बायां दाईं स्वर, जो बायां दायां है वो कौन सा है? बायां साइड देखिए, ये बायां है, ये दायां है। एक बार बना देता हूं दोबारा से, बायां दायां। आपको कंफ्यूजन नहीं होने दूंगा मैं बिल्कुल भी, आराम से सीखें, ठीक है। बायां और दायां, ठीक है। बार बार बता रहा हूं एक ही चीज, बार बार। आप तो जितनी बार चाहेंगे मैं उतनी बार समझाऊंगा, लेकिन मैं चाहता हूं इसी वीडियो में आप स्वर एवं मात्राएं बहुत अच्छे से सीख जाएं। ओके, ठीक है, आगे बढ़ते हैं। ईट बनाना है हमें, ठीक है ना। क्या बनाना है? ईट। पहला दूसरा तीसरा, पहला दूसरा तीसरा, तीसरा स्थान स्वर की साइड यानी बाईं साइड। स्वर कहां लगते हैं? बाईं साइड। ईट में स्वर है, मात्रा नहीं है ना, इतना तो आप सभी जानते होंगे, ठीक है। बना देते हैं गहरा बिंदु, ये बन गया ईट। सिंपल है, बहुत सिंपल है ना, वेरी गुड। समझ में आ रहा है सभी को? ठीक है, ओके, आगे बढ़ते हैं। जा बनाया, ठीक है। अब देखिए इस पे क्या है, आज लिखा हुआ है। क्या लिखा हुआ है? आज। क्या लिखा हुआ है? आज। आज। बड़ा आ, बड़ा आ क्या होता है? ठीक है, बड़ा आ स्वर है। कौन से स्थान का है बड़ा आ? फर्स्ट स्थान का। कौन से स्थान का है? फर्स्ट स्थान का है। अब स्वर कहां लगते हैं? बाईं साइड, बाईं साइड लगते हैं, ठीक है। जा का बायां साइड कौन सा है? ये वाला, ठीक है। फर्स्ट स्थान पर बाईं साइड एक क्या लगा दिया? डैश। देखो आपको एक चीज ध्यान रखना, व्यंजन के ऊपर और नीचे नहीं लगाना है, हमें साइडों को लगाना है, ठीक है। यहां पर, यहां पर, यहां पर, यहां पर, यहां पर, यहां पर।
ऐसे नहीं लगा देना है आपको, ध्यान रखना, ठीक है। बहुत आसान तरीके से समझ में आ रहा है, कोई दिक्कत? ओके, आगे बढ़ते हैं, ठीक है। जा पर क्या है? जा के ऊपर आ की मात्रा है, ना कि स्वर। जा बड़ा है, आ की मात्रा है, मात्रा कहां लगेगी? दाईं साइड। सेम सेम मात्रा और सेम स्वर था इसमें, ठीक है। आ पहले स्थान का क्या लगता है? डैश, गुड। फिर जा पर क्या है? बड़ी ई की मात्रा, बड़ी ई की मात्रा, स्वर कहां लगाया था हमने? बाईं साइड। बड़ी ई का जो स्वर आया था कहां लगाया था? बाईं साइड। अब मात्रा आई है तो कहां लगाएंगे? दाईं साइड। दे लिखा हुआ है, यदि किसी भी व्यंजन में मात्रा आए तो दाईं साइड मात्रा लगाते हैं, ठीक है। तो दायां साइड हमारा, ये दायां साइड, ये लगा दी मात्रा, ठीक है। थोड़ा सा बगल में ही लगाना है, बिल्कुल चिपकाना नहीं है शब्द से, ठीक है। उम्मीद है सभी को समझ में आ रहा हुआ है ना, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। एक बार एक बार और चार्ट को समझ लीजिए, बहुत सिंपल। देखिए एक बार आप चार्ट को समझ लीजिए। हाँ तो फ्रेंड्स, चार्ट समझ में आ गया आपको, ठीक है। आगे बढ़े, चलिए आगे बढ़ते हैं। देखिए इस नियम में बहुत सारे ऐसे पार्ट्स हैं जो आपको मतलब बहुत अच्छी तरीके से सीखने पड़ेंगे, है ना। ऐसा कोई टफ नियम नहीं है, लेकिन मेन नियम है शॉर्टहैंड का, क्योंकि मेन इसलिए क्योंकि हमें स्वर एवं मात्राएं जो उनके बगैर तो कुछ है ही नहीं, है ना। तो वो तो हमें सीखने पड़ेंगे ना, कैसे लगाते हैं, कैसे यूज करते हैं, है ना। तो इसीलिए मैं आप लोगों को बोल रहा हूं कि ये नियम जो है बहुत अच्छे से सीखें, ठीक है। तो और अध्याय चार भी है, अध्याय तीन आप सभी ने मुझे बहुत सारा प्यार दिया है, मुझे पता है, और बहुत अच्छे से आप लोगों ने उसको सीखा है, ठीक है। और मैंने आपको बोला है कि जो भी आपको शिकायतें हैं, जो भी आपको पूछना है, वो मेरे Telegram चैनल पे भी पूछ सकते हैं, ठीक है। मुझे WhatsApp मैसेज भी कर सकते हैं, ठीक है। ओके, तो हम आगे बढ़ते हैं। देखिए पढ़िए इसको, क्या लिखा हुआ है। जिस प्रकार से स्वर एवं मात्रा लगाने के तीन स्थान होते हैं। अभी आप लोगों ने क्या सीखा? हम मात्राएं लगा रहे थे, स्वर लगा रहे थे, वो आपने ध्यान से देखा होगा। एक बार दिखा देता हूं। देखिए एक चीज आप लोगों ने नोटिस करी, सभी व्यंजन हमारे लाइन पर टच होकर ही बन रहे थे, है ना। तो सभी व्यंजन हमारे लाइन पर टच होकर बन रहे थे, ठीक है। अब आगे बढ़ता हूं, उसके लिए मैं बताता हूं क्यों बताया ये मैंने। देखिए जिस प्रकार से स्वर एवं मात्रा लगाने के तीन स्थान होते हैं ना, उसी प्रकार से जो स्वर एवं मात्राओं के जो स्थान के हिसाब से शब्द बनते हैं, यानी पहले स्थान के स्वर एवं मात्रा आ रही है शब्द के साथ में तो वो कहाँ बनेगा, सेकंड स्थान का कहाँ बनेगा, थर्ड स्थान का कहाँ बनेगा, वो मैं आपको इस वाले पॉइंट में समझाऊंगा, ठीक है। तो देखिए, जिस प्रकार से स्वर एवं मात्रा लगाने के तीन स्थान होते हैं, उसी प्रकार से शब्द के लिखने के भी, जो शब्द हैं हमारे, उनको लिखने के भी तीन स्थान होते हैं, ठीक है। तो देखिए, पहले स्थान के स्वर एवं मात्रा, पहले स्थान के, यानी छोटा आ, बड़ा आ, आई, ये सभी पहले स्थान के हैं। तो पहले स्थान के स्वर एवं मात्रा के जो भी शब्द होंगे, वो जो कॉपी की रेखा है ये वाली है ना, ये कॉपी की रेखा है, इसके ऊपर बनाए जाएंगे। मैं आपको समझा देता हूं। देखिए, ये हमारा हा है, हा पर कौन सी मात्रा है? बड़े आ की। सभी को दिख रहा है? अभी बड़ा आ हमने कैसे बनाया था? बड़ा आ कौन से स्थान का है? पहले स्थान का है। कौन से स्थान का है? पहले स्थान का। बड़े आ के लिए यूज क्या करते हैं? एक डैश। कौन सा डैश होता है ये? गहरा। कौन सा डैश होता है? गहरा, ठीक है। तो बड़े आ के लिए हम क्या यूज करते हैं? गहरा डैश, ठीक है। अब हा जो है हमारा, ये बोल रहा है कि पहले स्थान के स्वर एवं मात्रा के शब्द कॉपी की रेखा के ऊपर बनाए जाते हैं। इसमें पहले स्थान का स्वर है, मात्रा है, तो हम कहां बनाएंगे इसको? कॉपी की रेखा के ऊपर। देखिए, टच नहीं होगा ये, ये आपकी लाइन से टच नहीं होगा, ये हवा में रहेगा, यानी ऊपर रहेगा, ठीक है। तो अब इसका हमें बायां दायां देखना है, मात्रा जैसे हम लगाते हैं वैसे ही लगाना है। फर्स्ट स्थान पर हमने मात्रा लगा दी, कौन से स्थान पर? फर्स्ट पर, और कहां लगाई है? दाईं साइड, ठीक है। थोड़ा बहुत समझ में आया आप सभी को? देखिए, स्टेनो सीखना है तो बहुत अच्छे से मन लगाकर सीखना पड़ेगा, ठीक है। और online steno सीखना है। देखिए, मैं वहां पर, वहां पर आपको चेक नहीं कर रहा हूं कि आप किस प्रकार से मेहनत कर रहे हैं और किस प्रकार से आप अपनी ऑनलाइन शॉर्टहैंड को जज कर रहे हैं, है ना। क्योंकि सभी टीचर्स अपने अपने हिसाब से पढ़ाते हैं, मैं अपने हिसाब से पढ़ा रहा हूं और मैं आप लोगों को बता के, बिल्कुल बताकर इस चीज़ को समझा सकता हूं कि शॉर्टहैंड अगर आपको सीखना है तो उसकी प्रैक्टिस बहुत ज़्यादा करनी पड़ेगी। और बार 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 अगर आपको, देखिए, रिकॉर्डेड वीडियोज़ हैं यूट्यूब पर फ्री में मिल रही हैं आपको, फ्री क्लासेस हैं, ठीक है। यूट्यूब पर आप आराम से उसको सीखिए और बार बार दस बार सीखिए। आपको एक बार में नहीं समझ में आ रहा है तो आप दूसरी बार चलाइए, तीसरी बार चलाइए, है ना, लेकिन आप उसको आराम से पढ़ पढ़ कर बिल्कुल सीखिए, ठीक है। यहां आपको समझ में आया क्या था?
पहले स्थान की स्वर एवं मात्रा के शब्द कहां बनाए जाते हैं? लाइन के ऊपर, यानी कॉपी की रेखा के ऊपर। देखिए यहां पर आस लिखा हुआ है, ये सा बनाया, ये क्या है? स्वर है, ठीक है, स्वर बाईं साइड लगा दिया, ठीक है। ये माल बनाया, देखिए लाइन के ऊपर बनाऊंगा सारे में, टच नहीं करूंगा, ठीक है, लाइन के ऊपर सभी टच नहीं होंगे क्योंकि ये कौन से स्थान के हैं? फर्स्ट स्थान के हैं। वेरी गुड, ठीक है। उसके बाद देखिए जाल, एक ही मात्रा है सेम, और उसी मात्रा के हिसाब से अब, ठीक है। देखिए हमने वो वाला अब जो बनाया था वो कहां बनाया था? लाइन पर, क्योंकि वहां पर मैं केवल आपको स्वर एवं मात्रा लगाना सिखा रहा था, ठीक है। यहां पर स्वर एवं मात्राओं के हिसाब से ये आपको स्थान डिसाइड करने हैं। अब ये क्यों डिसाइड करने हैं ये मैं आपको आगे बताऊंगा, ठीक है, ध्यान रखना इस चीज को। मां, मां पर भी सेम मात्रा है, ठीक है, इस टाइप से। ये कौन से स्थान के व्यंजन है? ये फर्स्ट स्थान के, ठीक है। नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं। देखिए इसमें लिखा हुआ है दूसरे स्थान के स्वर एवं मात्रा के शब्द कॉपी की रेखा पर होते हैं, यानी ना तो ऊपर ना नीचे, कॉपी की रेखा पर, ठीक है। मैं समझा देता हूं, देख लीजिए, ठीक है। देखिए भोला, ठीक है, क्या लिखा हुआ है? भोला। भा पे कौन सी मात्रा है? ओ की मात्रा, ठीक है। हमें इस वाली मात्रा से कोई फर्क नहीं पड़ता, ना मैं उस मात्रा से कुछ लेना देना है, हमें केवल पहले व्यंजन को देखना है, ठीक है। ध्यान रखिएगा इस चीज को, मैं आपको आगे बताऊंगा इस चीज के बारे में। भोला बनाना है, भा बनाया, ला बनाया, भा को काट दिया, ओ की मात्रा है फर्स्ट सेकंड, सेकंड पर डैश, यहां फर्स्ट पर डैश। देखिए ला पर कौन सी मात्रा है? आ की, तो आ की मात्रा फर्स्ट स्थान पर लगती है, ठीक है। इसी प्रकार से मोल बीच में, ठीक है, उसी प्रकार से ओस सेकंड स्थान, ठीक है, उसी प्रकार से चोर, ठीक है, सेकंड स्थान, उसी प्रकार से औरत, ठीक है, सब दूसरे स्थान के शब्द हैं ये। ओम, ठीक है, ये शब्द कहां बने? सभी कहां बने? सभी कहां बने? लाइन पर। गुड, अच्छे से समझ में आ रहा है? कोई दिक्कत, कोई प्रॉब्लम नहीं है? चलो आगे बढ़ते हैं।
एक बार दोबारा से रिपीट कर दूंगा, आप फिक्र मत करो, है ना। मुझे कोई जल्दी नहीं है, मैंने आपको पहली वीडियो में भी बताया था, मुझे आप लोगों को स्टेनो सिखानी है और वो मुझे चाहे मुझे कितना भी समय लग जाए, चाहे मुझे कितना भी टाइम आपके लिए देना पड़े, पर मैं आप लोगों को शॉर्टहैंड सिखा कर रहूंगा, चाहे कितना भी मुझे समय देना पड़े इस चीज में, ठीक है। बहुत आराम आराम से लेकिन सीखेंगे हम, कोई जल्दी नहीं है। आप लोगों के लिए वीडियोस मैं रेगुलर इसलिए नहीं ला रहा हूं क्योंकि आप सभी उस चीज के लिए क्या करें, प्रैक्टिस करें, ठीक है। नहीं, जब तक आपने प्रैक्टिस नहीं करी, जैसे मैं रेगुलर आप लोगों को वीडियो डालता रहूंगा तो आप पहली वीडियो के बाद प्रैक्टिस नहीं करेंगे, उसको देखने के चक्कर में दूसरी वीडियो छोड़ देंगे, इसलिए मैं गैप दे देकर आप लोगों के लिए वीडियोस ला रहा हूं, ठीक है। समझ में आ गया? चलिए आगे बढ़ते हैं। इसमें लिखा है तीसरे स्थान के स्वर एवं मात्रा के शब्द कॉपी की रेखा काट कर लिखे जाते हैं। मतलब काट कर मैं बता देता हूं, देखिए ये है हमारी कॉपी की रेखा, ठीक है। अब इस पे ई की मात्रा है, जा पर कौन सी मात्रा है? ई की मात्रा। ई की मात्रा कौन से स्थान की होती है? ये स्वर, ये इसकी मात्रा कौन से स्थान की है? तीसरे की है ना। कौन से स्थान की है? तीसरे की है, हाँ। तो तीसरे स्थान की मात्रा और स्वर कहां बनाना है हमें? लाइन काट कर। कैसे बनाना है देखिए, जा हमारा बनाया, कट कर दिया, देखिए लाइन काट दिया इसने, मात्रा हम वहीं की वहीं लगाएंगे, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। हमें मात्राओं से और स्वरों से कुछ नहीं करना है, वो हमारे जैसे लगते हैं वैसे ही लगाना है, बस हमें जो शब्द हैं उनके बनाने के स्थान चेंज करना है, ठीक है। इसके बाद ईट, स्वर, चीज, चीज। देखिए इसमें दोनों शब्द एक जैसे आ रहे थे, ठीक है, तो मैंने उसको डबल कर दिया, यहां पर चा, उसके आगे ज, ठीक है। इसके बाद पीला, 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 भूल, भूल, ठीक है, ऊट, ऊट, ठीक है। बड़े ऊ के लिए भी हम गहरा डैश यूज करते हैं ना। ये सभी व्यंजन कहां बनाए हम लोगों ने? सभी व्यंजन लाइन काट कर बनाए। क्यों बनाए? क्योंकि ये तीसरे स्थान के थे, ठीक है। एक बार हम रिवीजन करेंगे बच्चों, ठीक है। देखिए सबसे पहले हमने क्या सीखा?
पहले स्थान, दूसरा स्थान, तीसरा स्थान, स्वर एवं मात्राएं, ठीक है। छोटा आ हमारा कैसे बनता है, बड़ा आ, छोटा ए, बड़ी ई, छोटा ऊ, बड़ा ऊ, ये कैसे बनते हैं ये मैंने यहां पर आपको सिखाया, इनके स्थान भी सिखाए, ठीक है। नेक्स्ट हमने क्या सीखा, नेक्स्ट हमने सीखा कि हमारे बाएं हाथ की तरफ दायां और दायां, राइट हैंड और लेफ्ट हैंड, है ना, बाएं हाथ की तरफ बायां और दाएं हाथ की तरफ दायां, क्या व्यंजनों के व्यंजन जो हैं उनके साइड, क्या है व्यंजन उनके साइड, ठीक है। जैसे पा है, पा के साइड बायां दायां, का का बायां दायां, रा का बायां दायां, किस टाइप से हमें अपने अकॉर्डिंग करना है, ठीक है, अपने हैंड के अकॉर्डिंग हम उसको लेके चलेंगे, ठीक है। इसके बाद हमने क्या सीखा, उसके स्थान, क्या सीखे, स्थान, एक दो तीन, जहां पर स्टार्ट हो रहा है वो पहला, जहां पर खत्म हो रहा है वो तीसरा, और बीच में दूसरा, ठीक है। हमने क्या सीखा, एक दो तीन व्यंजनों के स्थान। अब फिर उसके बाद हमने क्या सीखा, इसके बाद हमने सीखा किसी भी व्यंजन में यदि स्वर आते हैं तो वो स्वर बाईं साइड लगाई जाते हैं, और किसी भी व्यंजन में यदि मात्रा आती है तो वह मात्राएं दाईं साइड लगाई जाती हैं। कहां लगाई जाती हैं, दाईं साइड। गुड, ये चीज सीखी थी हमने, आप एक बार देख लीजिए, क्योंकि वो दोनों जो हमने अभी सीखे थे बायां दायां और स्थान, वो स्थान इससे मिलकर ही चलते हैं। जब तक हम वो नहीं सीखेंगे जब तक हम इसको नहीं समझ पाएंगे, ठीक है। तो देखिए छोटा आ बनाया, इसका पहला स्थान होता है, छोटा आ पहले स्थान का होता है, और स्वर कहाँ लगते हैं हमारे, बाईं साइड। सामने लिखा हुआ है, सब कुछ लिखा हुआ है, एक बार आप अपनी नोट्स बनाएं आप इसके साथ में, ठीक है। ठीक है, होगा तो मैं आप लोगों के लिए, सभी के लिए इस चीज का pdf आप लोगों को प्रोवाइड करा दूंगा, आप मेरे link से जाकर, ठीक है, ठीक है, बिल्कुल आराम से डाउनलोड कर लीजिए। ओके, आगे बढ़ते हैं। देखिए इसके बाद पहले स्थान के शब्द कॉपी की रेखा से ऊपर, दूसरे स्थान के शब्द कॉपी की रेखा पर, और तीसरे स्थान के शब्द कॉपी की रेखा काटकर लिखे जाते हैं, ठीक है। अब देखिए लास्ट के दो पॉइंट्स और बता रहा हूं आपको, ठीक है, ये भी जरूरी है, है ना, सारी सिचुएशंस आ सकती हैं। आप पूछेंगे सर अगर व्यंजन पर मात्रा और स्वर नहीं है तो हम कहां लिखेंगे व्यंजन, और अगर आपने पूछा सर व्यंजन पर स्वर और मात्रा दोनों आ रहे हैं तो हम स्थान कैसे डिसाइड करेंगे, तो ये चीज मैं आपको इन पॉइंट्स में समझा देता हूं, ठीक है। एक बात और ध्यान रखिएगा फ्रेंड्स कि हमें शब्द को लाइन के ऊपर, लाइन पर और लाइन काट कर लिखना है। उसके लिए हमें करना क्या है, जैसे कि सपोज करें भोला लिखा हुआ है, ठीक है, दोनों पर अलग अलग मात्राएं हैं। क्या है? अलग अलग मात्राएं हैं, इस पे ओ की और इस पे आ की, ठीक है। तो हमें ये शब्द लिखना कहां पर है, लाइन के ऊपर या फिर लाइन पर? देखिए, हमें केवल जो हमारा पहला व्यंजन है ना, जो हमारा पहला व्यंजन है उससे ही, उसको ही देखकर हमें स्थान डिसाइड करना है। जैसे कि भोला पर ओ की मात्रा है तो ओ की मात्रा के हिसाब से हम उस शब्द को लाइन पर बनाएंगे, क्योंकि ओ की मात्रा सेकंड स्थान की होती है। ठीक है, ठीक है फ्रेंड्स, आगे बढ़ते हैं। यदि पहले व्यंजन में कोई स्वर या मात्रा ना हो तो शब्द को रेखा पर ही लिखा जाता है। यदि पहले व्यंजन पर कोई भी स्वर, कोई भी मात्रा ना हो, यानी सिंपल व्यंजन हो, उसमें स्वर मात्राएं ना हो, लेकिन पहले व्यंजन पर ना हो, नेक्स्ट पर हो, उससे हमें कोई मतलब नहीं है। हमें केवल पहले व्यंजन को देखना है। हमें किसको देखना है? केवल पहले व्यंजन को, ठीक है। तो अगर ना हो कोई भी मात्रा या स्वर तो हम शब्दों को लाइन पर लिखते हैं, यानी रेखा पर ही लिखते हैं, वही सही होता है, ठीक है। जैसे बकरी, बकरी है, अब बकरी में आप देखिए ईप की मात्रा रा पर है लास्ट में, उससे हमें कोई मतलब नहीं है। हमें केवल क्या करना है, हमारे पहले व्यंजन पर कोई मात्रा नहीं है ना, ना स्वर है, तो वो शब्द कहां लिखेंगे? लाइन पर, ठीक है। अब बकरी में हमने क्या करा, ई की मात्रा ये लगा दी, ठीक है। हमारा ये क्या बन गया, बकरी, ठीक है। मरा, मरा में हमारी मां पे कोई मात्रा नहीं है, ठीक है, मरा में हमारी कोई मात्रा नहीं है, तो हम कहां बना रहे हैं उसको, लाइन पर ही ये मात्रा लगा दी। सॉरी, एक बार दोबारा बना देता हूं, बकरी, ठीक है, और मरा, रा पर मात्रा थी, हमने रा पर मात्रा लगा दी, ठीक है। भला, भा पर हमारी कोई मात्रा नहीं है, इसलिए लाइन पर बना दिया, ठीक है। पकड़ा, अड़ा पर हमारी कोई मात्रा, पा पे कोई मात्रा नहीं है, इसलिए हमने उसको कहाँ लगा दी, बना दिया लाइन पर। बल, हमारी कोई मात्रा नहीं है। फलो, हमारी कोई मात्रा नहीं है फलों पर, ठीक है। तो ये हमने लाइन पर सभी व्यंजन बना दिए। अब आपको समझ में आ गया होगा कि यदि पहले व्यंजन पर कोई मात्रा या स्वर ना हो तो हम शब्द कहाँ लिखेंगे, लाइन के ऊपर, ठीक है। कहाँ लिखेंगे, लाइन के ऊपर। कहाँ लिखेंगे, लाइन पर, सॉरी सॉरी लाइन पर लिखेंगे। अगर हमारे पहले व्यंजन में कोई मात्रा या स्वर नहीं है तो हम शब्द कहाँ लिखेंगे, लाइन पर, ठीक है।
नेक्स्ट पढ़ते हैं, यदि पहले व्यंजन में स्वर भी हो और मात्रा भी हो तो स्वर के स्थान पर शब्द को लिखा जाता है। मैंने अभी आपको बताया था, देखिए यदि पहला व्यंजन है और उस पर स्वर भी आ रहा है और मात्रा भी आ रही है तो शब्द कहाँ लिखेंगे हम? हाँ, इसमें देखिए कहाँ लिखेंगे बताते हैं। जैसे ओला, देखिए एक सिंपल सा ला एक व्यंजन है इसके अंदर है। अब ला पर बड़े आ की मात्रा भी है और ओ का स्वर भी है, तो अब ला कहाँ बनाएंगे हम? तो हम क्या करेंगे इस कंडीशन में, जो पहला जो स्वर है, जो स्वर आ रहा है उसके स्थान पर इसको बनाएंगे। स्वर कौन से स्थान का है? सेकंड स्थान का, ठीक है। तो उसको हमने कहां बना दिया, कहां बना दिया इसको? लाइन पर। गुड, ठीक है। इशारा, इशारा में शा पर आ की मात्रा है, लेकिन स्वर कौन से स्थान का है? तीसरे स्थान का। तो ये हम कहां बना देंगे? लाइन काट कर, ई शा रा, देखिए ऐसे बनेगा इशारा, ठीक है। ओमी, देखिए इस पे ई की मात्रा है और स्वर कौन से स्थान का है? सेकंड का, तो हमने इसको, ठीक है, समझ में आ रहा है आप सभी को? उम्मीद है बहुत अच्छे से समझ में आ रहा हो, क्योंकि मेहनत के साथ ही मेहनत करना चाहिए। मैं आप लोगों के लिए मेहनत कर रहा हूं तो आप मेरे लिए प्लीज मेहनत करें, ठीक है। और बहुत अच्छी शॉर्ट हैंड सीखें जिससे मेरा नाम हो और आप सभी का नाम हो। जैसे कई सारी इतनी अच्छी अच्छी वैकेंसीज स्टेनोग्राफर्स की आती हैं, तो आप उन सभी की तैयारी कर रहे हैं, मुझे पता है आप प्री निकाल रहे हैं। कई बच्चे प्री निकालने के बाद जो हमारा शॉर्ट हैंड का मेंस होता है उसमें बच्चे रह जाते हैं। मैं चाहता हूं बच्चों के पास, मैंने कई बार, मेरे को काफी टाइम से ये चीज सुनने में आती है कि बच्चे एसएससी का प्री निकाल लेते हैं, फिर बोलते हैं सर क्या दो महीने में शॉर्ट हैंड सीख जाएंगे क्या, sir please two months clear. मैं नहीं बच्चों, अगर आपको शॉर्ट हैंड सीखना है तो आपको बहुत अच्छे से पूरा समय देकर उसको सीखना पड़ेगा, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, लास्ट में देखिए आटा, आ टा पर दोनों पर पहले स्थान की ही स्वर और मात्रा है, तो उसको तो हम आसानी से लाइन के ऊपर बना देंगे, लेकिन हमें सबसे पहले देखना है स्वर। क्या देखना है हमें? स्वर। स्वर के स्थान पर हमें शब्द को बनाना है, ठीक है। इसके बाद अनुज, अनुज में आप देखिए ना पर कौन सी मात्रा है? ऊ की मात्रा है, ठीक है। और स्वर कौन सा है? पहले स्थान का। तो हम क्या करेंगे, छोटे आ का स्वर है तो कहां बनाएंगे इस शब्द को? पहले स्थान पर। गुड, तो पहले स्थान पर इसको बनाएंगे लाइन के ऊपर अ नुज, ठीक है। इसकी एक मिनट।
ठीक है, इसकी मात्रा यहां पर लग जाएगी, ठीक है, इस टाइप से ये बनेगा। इसके बाद लास्ट वर्ड जो बनता है हमारा आना, दोनों पर पहले स्थान कर ही स्वर और मात्रा है, ठीक है, तो दोनों को हम कहां बनाएंगे, लाइन के ऊपर, ठीक है, शब्द को और मात्रा और स्वर अपने स्थान पर लगा देंगे, ठीक है। तो दोस्तों आपको ये चीज समझ में आ तो गई होगी, एक बार मैं एक बार और आप लोगों के लिए रिवाइज करा देता हूं, ठीक है। सबसे पहले क्या सीखा था हमने, स्वर एवं मात्राएं सीखी थी, ठीक है, कैसे यूज करना है इसको वो सीखा था, ठीक है। उसके बाद उसके बाद प्रत्येक व्यंजन के दो साइड, ठीक है, प्रत्येक व्यंजन के क्या सीखे थे, दो साइड। तो अपने जो बायां हाथ है, बाएं हाथ की तरफ बायां साइड और दाएं हाथ की तरफ दायां साइड, ठीक है, यही सीखा था ना। तो देखिए पा, बा और दा, ठीक है, ये हमने पा बनाया है, बाएं हाथ की तरफ बायां, दाएं हाथ की तरफ दायां, ठीक है, ये चीज समझ में आ गई थी। उसके बाद आगे चले थे हम, उसमें सीखा था हमने प्रत्येक व्यंजन के साइड, क्या सीखा था, प्रत्येक व्यंजन के साइड, यानी साइड के बाद हम आ गए थे जहां पर व्यंजन प्रारंभ होते हैं, प्रत्येक व्यंजन के तीन स्थान, ठीक है, स्थान first second third, first second third, first second third, यानी व्यंजन जहां से स्टार्ट हो रहा है वो पहला स्थान है, जहां व्यंजन खत्म हो रहा है वह तीसरा स्थान है और बीच में दूसरा स्थान है, ठीक है। इसके बाद इसके बाद स्वर एवं मात्रा लगाना सीखा हमने। क्या सीखा, स्वर एवं मात्रा कैसे लगा रहे हैं। यदि किसी भी व्यंजन के बाद साथ में स्वर आ रहा है तो हम वो स्वर को बाईं साइड लगाते हैं और मात्रा आ रही है तो उस मात्रा को हम कहां लगाते हैं, दाईं साइड, ठीक है। तो इस हिसाब से मैंने आपको यहां पर बताया था। छोटा आ, देखिए छोटे आ को, छोटा आ क्या है, एक स्वर है, क्या है, एक स्वर, ठीक है। बा बनाया, बा का जो बायां साइड है, स्वर क्योंकि कहां लगते हैं, मैंने आपको बताया था कहां लगते हैं स्वर, बाईं साइड लगते हैं, ठीक है। इस टाइप से मैंने सभी व्यंजनों को आपको बनाना सिखाया था। इसके बाद पहले स्थान के स्वर एवं मात्राएं लाइन के ऊपर बनती हैं, सेकंड स्थान के लाइन पर बनते हैं और थर्ड स्थान के लाइन काटकर यानी रेखा, कॉपी की रेखा, shorthand की कॉपी का बहुत ज्यादा महत्व है इसके अंदर, आप केवल shorthand की कॉपी के ऊपर ही इसको प्रैक्टिस करें, ठीक है। तो फ्रेंड्स आज के लिए अध्याय चार मैं यहीं खत्म करता हूं। उम्मीद है आपको बहुत अच्छे से समझ में आएगा। अध्याय पांच के साथ मैं बहुत जल्दी आप लोगों से जुड़ूंगा और चाहूंगा कि आप इसकी प्रैक्टिस करें और इस नियम को बहुत अच्छे से समझें, क्योंकि ये नियम बहुत जरूरी नियम है। shorthand अगर आपको सीखना है तो इस नियम को बहुत अच्छे से सीखना पड़ेगा और ये बहुत जरूरी नियम है। इस, इस नियम में जो चार्ट है, ये इस चार्ट को सबसे पहले याद करेंगे आप, ठीक है। इसको याद करने के बाद आप बनाना सीखेंगे, ठीक है। तो मैं Mukul sir, आज अपना जो क्लास है, अपना अध्याय चार है, यहीं खत्म करता हूं। Bye bye, take care, good night.